एक जंगल में एक चिरिया रहा करती थी किसी कारण बर उस जंगल में उसकी घोसला पूरी तरह से तबाह हो गया वे पूरी तरह से हतास हो गई वह अपने जीवन से पूरी तरह से ठक चुकी थी एक दिन परसान होकर वह जंगल के निकल गई और यह सोच रही थी कि भगवान ने मेरे साथ यह क्या किया और एक पिर के पास जाकर वह बैठ गई और सोचने लगी यह भगवान मैं हार चुका हूँ मुझे कोई एक वजह बताए कि मैं क्यों नहतास हूं और मेरा सब कुछ खत्म हो चुका है एक कावा ने वहाँ पर एक चिरिया को देखा और वह आकर बोला तुम जंगल में क्या कर रही हो यह सारी घटना उस चिरिया को बताई फिर उस चिरिया ने उसे अपनी पर बिती एक बात बताई उसने बोला मैं एक टमाटर का पेर और एक मिर्च का पेर बीज दिया था और उसे एक साल तक पानी दी पर उसमें से कोई भी बीज अंकरित नहीं हुआ और फिर समय बिता गया फिर दूसरी साल तक हम हार नहीं मानें और उसमें फिर से पानी दियें लगतार और फिर उसमें से टमाटर का पेर आ गया पर मुझे अफसोस इस बात का था कि मिर्च का पौधा अब तक अंकरित नहीं हो पाया था लेकिन मैंने उसे हार नहीं मानी और उसमें पानी देता गया पर टमाटर का बीज अंकरित नहीं हो पाया पर मिर्च का पेर अंकरित नहीं हो पाया और टमाटर बर कर बरा होनने लगा समय बित्ता गया ऐसे ही तीसरी साल कि ये टमाटर बहुत अधिक मात्रा में फरना इस्टार्ट हो गे चुगा था और उसे मेरी भरन पोशन होता और हम खुशी खुशी रहा करते पर जो मिर्च का बीज था वो अब तक अंकरित नहीं हो पाया फिर भी मैं चोथे साल उसे हार नहीं माना और उसमें पानी देते गया और टमाटर में देते गया पर उससे उस साल भी बीज अंकरित नहीं हुआ और टमाटर का पेर काफी बड़ा हो चुका था उससे बहुत सारे टमाटर आ चुके थे और उसे देखने में काफी अच्छा और उसे तोर कर खुब खाये करते और मिर्च का पेर वह अंकरित तक नहीं हो पाया फिर मैंने ऐसे ही पान साल भीज चुका फिर उसमें से बीज में से एक अंकूर निकला और वह बरा हुआ पर टमाटर के पेर से वह काफी छोटा था टमाटर अधिक मात्रा में फरता पर मिर्च का पेर अभी छोटा बीज अभी जन्म लिया था फिर मैंने हार नहीं मानी और इसमें पानी देता गया और समय कैसा टमाटर के पेर से भी वह मिर्च का पेर बड़ा हो चुका था और टमाटर से अधिक फल आ चुके थे और टमाटर से जितनी अमदनी हमें हो जा रही थी उससे कई गुणा हमें मिर्च की से अधीक अमदनी होना शुरू हो गई ऐसे ही तो हम इस बीच के लिए पांच साल इंतेजार किये थे और इसका फल हमें टमाटर के फल से काफी अच्छा मिला वहीं टमाटर हमें एक साल में ही वह प्राप्त कर लिया जिससे हमें उसे आमदनी काफी कम हुई और इसे यह सीख मिलता है कि संघर्ज करना परे तो समझे आपकी जीत निश्चित है और आप संघर्ज से निखरने लगते हैं खुशी खुशी सभी हिरहने लगते हैं और समझ में उसकी आजाते हैं संघर्ज